हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। सो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। सो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात कर रहे हैं चैंपियनशिप का आज का जो मैच रहने वाला है West Bromwich Albion versus Sheffield United के बीच में। सो ये हम कवर करने जा रहे हैं अब से करीब सात घंटे बाद यह मैच जो रहने वाला है। सो क्या कुछ दोनों टीम्स की तरफ से लाइनअप्स रहेंगी एंड क्या कुछ जो है प्लेयर्स आज पिक कर सकते हो अपनी small league and grand league की टीम्स के लिए, सब कुछ आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को आखिर तक देखते रहना, बिल्कुल स्किप मत करना। अब चलते एक बार अपना सीधा प्रीव्यू पर, बट उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वो भी फटाफट से जो है कर लेना। अब चलते हैं सीधे प्रीव्यू पर। सो मैच जो रहने वाला वो है West Bromwich Albion versus Sheffield United Championship का रहेगा। ट्वेल्व थर्टी रहेगी इस मैच की हेडलाइन। वेन्यू है the Hawthorn West Bromwich England. So जो इधर से वेन्यू रहने वाला वो है West Bromwich. So West Bromwich का रहेगा होम ग्राउंड एंड इधर से शेफील्ड जो आज के लिए अवे टीम है। एंड कौन सी स्ट्रॉन्ग टीम है वो भी आगे बात करें, क्योंकि दोनों ही टीम्स आपको लाइक अभी के लिए तो एक जैसी ही लग रही होगी अगर थोड़े भी आप फुटबॉल जानते हो तो। बाकी लास्ट सीजन स्टैंडिंग्स की मैं बात करूँ तो जो है इधर से वेस्ट ब्रोमविच एंड शेफील्ड दोनों ही जो है रेलीगेट हुई थी टीम एंड दोनों ही अब चैंपियनशिप में आ चुकी है। एंड वेस्ट ब्रोमविच जो थी प्रीमियर लीग में नाइनटीन्थ पर थी, शेफील्ड थी ट्वेंटियथ पर। सो दोनों का ही एंड जो अटैक एंड डिफेंस था वही बिल्कुल ही लाइक गया गुजरा था। लास्ट मैच की बात करूँ तो वेस्ट ब्रोमविच जो है इधर से अगेंस्ट ल्यूटन टाउन उन्होंने खेला था, चैंपियनशिप का ही मैच था, थ्री टू से इन्होंने विन किया। नाइस्मिथ का एक ओन गोल आया था ल्यूटन टाउन की तरफ से। उसके अलावा रॉबिन्सन एंड ग्रांट जो है वेस्ट ब्रोमविच की तरफ से गोल किए थे। Then आ जाते इधर अगेंस्ट बोर्नमाउथ, ये रहा था टू टू से ड्रॉ। एंड बात करूँ मैं इधर चैंपियनशिप के, यही भी चैंपियनशिप का ही मैच था, ओशी एंड इधर से रॉबिन्सन का गोल आया था। एंड अभी मैथ्यूज परेरा चले गए, देन रॉबिन्सन जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म अप कर सकते हैं। शेफील्ड यूनाइटेड की बात करूँ अगेंस्ट स्वेंसी सिटी इनका रहा एक ड्रॉ चैंपियनशिप का। उससे पहले इन्होंने वन नील से विन किया था against Carlisle United. E F L cup का वो मैच था एंड ब्रूस्टर में ब्रूस्टर का जो आया था इधर से एक गोल। सो ये जो कुछ है लास्ट मैच निकल कर आता है। बाकी गोल्स वगैरह इधर शेफील्ड की तरफ से ज़्यादा नहीं, बट ब्रोमविच की तरफ से आपको रॉबिन्सन एक अच्छा नाम दिखाई देता है। एंड वो भी इसलिए क्योंकि मैथ्यूज परेरा अभी टीम में नहीं है, वो जा चुके हैं, सो इस वजह से। बाकी इधर आप Telegram Channel देख सकते हो, अपडेट्स एंड लाइनअप्स के लिए आप वहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, सो जाके या तो आप लिंक से ज्वाइन कर लेना या फिर आप सीधा सर्च करोगे तो भी आपको जो है चैनल काफ़ी ईजिली तरीके से मिल जाएगा। सो एक बार मैं आपको सर्च करके भी दिखा देता हूँ कैसे आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो। सो आपको आना इधर एंड then यहाँ पर आकर आपको TEAMS4WIN जो है सर्च करना है। एंड जैसे सर्च करोगे सबसे ऊपर जो आपको चैनल दिखेगा वहाँ पर जाना है एंड वहाँ आपको मेन चैनल का लिंक मिलेगा। यहाँ से आप मेन चैनल ज्वाइन कर सकते हो, बास्केटबॉल का अलग चैनल है वो भी देख सकते हो एंड एक सेकंड चैनल भी है। बाकी उसके अलावा इंस्टाग्राम एंड जो यहाँ से ट्विटर है इनको फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी जो क्रिकेट की पोस्ट देखने को मिलेगी, फैंटेसी से रिलेटेड भी एंड वैसे भी, सो दोनों तरीके से। सो क्रिकेट की नॉलेज अगर चाहिए तो ज़रूर से फॉलो करना, क्रिकेट फुटबॉल सभी की आपको स्टैट्स वगैरह न्यूज़ वगैरह सब कुछ। बाकी यूट्यूब चैनल है आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो लिंक से या फिर वीडियो पोस्ट करके नीचे देखोगे सब्सक्राइब का बटन है उसको आप क्लिक क्लिक कर सकते हो। बाकी आप चलते हैं वापस अपने प्रीव्यू के ऊपर। तो इधर से वेस्ट ब्रॉमविच की जो लाइनअप रह सकते हैं उसमें जॉनस्टन आ सकते हैं गोलकीपर, थर्टी सेवन मैचेस अब तक ही लास्ट सीजन में खेले थे। एंड ये है प्रीमियर लीग के स्टैट्स, तो ज़्यादा गोल्स वगैरह इधर तो आपको देखने को डेफिनेटली नहीं दिखने वाले। उसके अलावा ओशी है, बार्टले है एंड इधर से क्लार्क जो ब्राइटन एंड होव एल्बियन की टीम से लिए गए हैं, वहाँ पर 44 मैचेस क्लार्क ने खेले थे। सो ये रह सकते हैं इधर से डिफेंस। बाकी मिडफील्ड की बात करूँ, फोरलोंग, मवात, लिवरमोर एंड टाउनसेंड आपको देखने को मिलेंगे। बाकी मोवात जो थे वो लास्ट सीजन बांसले की तरफ से खेले थे, ये सीजन खेल रहे हैं वेस्ट ब्रॉमविच की तरफ से एंड वहाँ पर इनके आठ गोल सात असिस्ट थे। सो डेफिनेटली एक अच्छे पिक जरूर से लिए हैं इधर वेस्ट ब्रॉमविच ने इनको। उसके अलावा इंपॉर्टेंट हो सकता है लिवरमोर एंड टाउनसेंड। देन आ जाता है इधर सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन पर, तो डियागना, ग्रांट एंड रॉबिन्सन जो है आपको इधर से देखने को मिलेंगे। लास्ट सीजन तो डियागना एंड ग्रांट के एक एक गोल थे, रॉबिन्सन के थे छः गोल। इस सीजन भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा गोल जो है रॉबिन्सन की तरफ से देखने को मिलेंगे, कुछ आपको ग्रांट की तरफ से देखने को मिल सकते हैं। एंड आई थिंक कि मोवात एंड टाउनसेंड भी टाउनसेंड भी जो है काफ़ी अच्छे पिक आज के लिए रह सकते हैं। इंजरी न्यूज़ कोई थोड़ी नहीं, पेनल्टीज जो है आई थिंक कि मैथ्यूज परेरा चले गए, देन उस केस में ग्रांट या फिर रॉबिन्सन ले सकते हैं एंड फ्री किक्स वगैरह जो है वो लेंगे टाउनसेंड। अदर प्लेयर के कुछ स्टैट्स इधर खास थे नहीं। शेफील्ड की बात करूँ, रामस्डेल जो इधर से गोल कीपिंग करेंगे, फोर्टी टू मैचेस अब तक खेल चुके हैं। उसके अलावा बाल्डुक है, ईगन है, बेशाम बाशाम एंड इधर से रॉबिन्सन आपको इधर से डिफेंस में देखने को मिलेंगे। लास्ट सीजन जो इनका प्रीमियर लीग का था उसमें ज़्यादा ना तो इन्होंने गोल किए थे डिफेंस में, तो लाइक इन्होंने धज्जियाँ अपनी उड़वाई ही थी। सो, बाकी आई थिंक ये सीज़न अभी लाइक इनके थोड़ी सी इक्वल सिनेरियो की टीम आ गई, तो देखते हैं कैसा कुछ ये परफॉर्म कर पाते हैं। उसके अलावा मिडफील्ड में रह सकते हैं फ्लैग, बर्ग एंड नॉरवुड इधर से। उसके अलावा ब्रूस्टर, मैकगोल्ड्रिक एंड बुरके जो है इधर से आपको देखने को मिलेंगे सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन पर, जिसमें से डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट पिक जो रहेंगे डेविड मैकगोल्ड्रिक बनेंगे, क्योंकि लाइक सेंटर एक मेन स्ट्राइकर है ये टीम के, गोल्स वगैरह ज़्यादा से ज़्यादा करने का लाइक इन्हीं का काम रहता है। सो डेफिनेटली गोल्ड्रिक आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे। उसके अलावा मैं बोलूँ तो नॉरवुड एंड फ्लेक एक अच्छे प्लेयर निकल कर आ सकता है आपके लिए मिडफील्ड में से, एंड अगर डिफेंस में से जाते हैं देन ईगन एम्पाडू एक ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे पिक निकलेंगे। उसके अलावा आप जा सकते हो गोलकीपर के साथ में। इंजरी न्यूज़ की बात करो तो स्टीवंस, मैकोनल एंड इधर से मोसेट जो है नहीं खेलने वाले, इंजरी की वजह से पेनल्टी जो है वो नॉरवुड या फिर मैकगोल्ड्रिक में से कोई एक ले सकता है, बट मैकगोल्ड्रिक है देन वही लेंगे पेनल्टीज एंड फ्री किक्स वगैरह जो है वो नॉरवुड के खाते में जा सकती है। अदर प्लेयर के कुछ स्टैट्स है नहीं। रिसेंट फॉर्म की मैं बात करूँ, पिछले पाँच मैचेस में वेस्ट ब्रॉमविच ने दो ड्रॉ खेले हैं, तीन किए हैं विन। वहीं पर शेफील्ड ने एक ड्रॉ खेला है, तीन विन किए हैं एंड एक मैच वो हारे हैं। सो दोनों ही टीम्स की जो रिसेंट फॉर्म है वो काफ़ी हद तक सही है, बट मैं अभी इस सीज़न की बात करूँ कि अभी तक इस, इस सीज़न में क्या कुछ उन्होंने परफॉर्म किया है, देन डेफिनेटली इधर से वेस्ट ब्रॉमविच जो है थोड़ा सा ऊपर है पॉइंट्स टेबल में, चैंपियनशिप में अब तक दो मैच खेले हैं, आई थिंक इन्होंने एक विन एक ड्रॉ किया है। वहीं शेफील्ड अब तक दोनों मैचेस में से आई थिंक कि ड्रॉ एंड एक हारी है। सो ये अभी तक भी काफ़ी नीचे है। सो देखते हैं, आई थिंक कि आज आज के लिए मैच के लिए तो वेस्ट ब्रॉमविच थोड़ी सी इंपॉर्टेंट टीम में बोलूँगा, जीतने के लिए भी ज़्यादा अच्छे कंटेंडर हो सकते हैं। एंड ओवरऑल हेडटू अब तक आठ मैचेस दोनों टीम्स के बीच में हुए हैं, जिसमें से चार जीते हैं वेस्ट ब्रॉमविच ने, तीन है शेफील्ड एंड एक मैच जो रहा है वो रहा है ड्रॉ। सो ज़्यादा तो अब तक डिफरेंस है नहीं, बट वेस्ट ब्रॉमविच फिर भी एक मैच से तो आगे निकल कर आती है। बात करूँ वेस्ट ब्रॉमविच के होम ग्राउंड की, यहाँ पर हुए चार मैचेस फिफ्टी फिफ्टी अब तक तो रहा है परसेंटेज दो वेस्ट ब्रोमविच ने जीते हैं, दो रहे हैं शेफील्ड के खाते में। रिसेंट हेड अगर मैं बात करूँ तो पिछले पाँच में तीन है वेस्ट ब्रोमविच के खाते में। एंड अभी रिसेंट मैच की बात करें तो शेफील्ड टू वन से जीती है, उससे पहले वेस्ट ब्रोमविच वन नील से जीती थी। उससे पहले दो बार वेस्ट ब्रोमविच एंड एक बार शेफील्ड ने विन किया। सो पिछले पाँच में भी वेस्ट ब्रोमविच आ गया। आज के स्कोर की अगर मैं स्ट्रेंथ की बात करूँ पूरी एक लाइनअप के आ, को लाइक कंसिडर करके देन उस केस में भी वेस्ट ब्रोमविच आई थिंक कि थोड़ा सा अपर हैंड रखती है। उनका डिफेंस मेरे को काफ़ी सही लगता है एंड अटैक में भी रॉबिन्सन, मोवात, लिवरमोर, टाउनसेंड जैसे प्लेयर्स हैं। सो डेफिनेटली आई थिंक कि वेस्ट ब्रोमविच आज के लिए विन कर सकते हैं। क्लीन शीट से तो नहीं बोलूँगा but two one I think एक अच्छा स्कोर रह सकता है या फिर एक वन वन से आपको ड्रॉ भी देखने को मिल सकता है। अब चलते हैं अपनी एक बार स्मॉल की टीम के ऊपर। बट उससे पहले कौन से ग्रैंड लीग एंड कौन से स्मॉल लीग्स के जो आपके लिए पिक रह सकते हैं उनकी एक बार बात कर लेते हैं। सो वेस्ट ब्रोमविच की तरफ से ग्रांट को आप एज ए ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, मोवात को as a captain vice captain grand league में ट्राई कर सकते हो। बाकी उसके अलावा स्मॉल लीग के लिए कौन से ऑप्शन अच्छे बनते हैं, रॉबिन्सन डेफिनेटली एक अच्छे ऑप्शन बनेंगे फॉर अ कैप्टन ऑप्शन। बाकी उसके अलावा शेफील्ड में से इधर से मैकगोल्ड्रिक वाइस कैप्टन के लिए अच्छे ऑप्शन बनते हैं सेफ स्मॉल लीग में जाने के लिए। उसके अलावा ग्रैंड लीग की मैं बात करूँ तो नॉरवुड को ट्राई कर सकते हो, इधर से ब्रूस्टर को ट्राई कर सकते हो as a captain vice captain अपनी जो ग्रैंड लीग की टीम में। So small league and grand league के प्लेयर जो आपको बताई दिए। अब चलते हैं एक बार अपनी स्मॉल लीग की टीम के ऊपर क्या कुछ जो मैंने पिक की हुई है। सो, पूरी एक वेस्ट ब्रोमविच के फेवर में मैंने अभी के लिए तो टीम रखी है जिसमें रामस्डेल को पिक किया एज गोलकीपर, उसके बाद है बार्टले, फुरलोंग एंड ओशी मेरे पास डिफेंडर सेक्शन में वेस्ट ब्रोमविच की तरफ से। उसके अलावा मिडफील्ड सेक्शन की बात करूँ तो डियाग्ना के ऊपर रिस्क लिया है इधर से एंड देन है मेरे पास लिवरमोर। मिडफील्ड में जो शेफील्ड की तरफ से उसमें नॉरवुड है, एक है मैकगोल्ड्रिक। आई थिंक कि मैकगोल्ड्रिक को सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन पर रखना चाहिए था बट कोई नहीं। सो मैकगोल्ड्रिक है, नॉरवुड है, बाकी फॉरवर्ड सेक्शन में रॉबिन्सन है, ग्रांट है एंड देन मेरे पास रहेंगे इधर से बुरके। बाकी ऑप्शंस आपको मैं बता देता हूँ किसके ऊपर अगर आप जाना चाहो तो जा सकते हो। इधर से एक बर्ज भी काफ़ी सही पिक रह सकते हैं, अगर आप चाहो तो ग्रांट की जगह पर बर्ज के साथ में जा सकते, सॉरी ग्रांट की जगह पर नहीं, बुरके की जगह पर अगर आप जाना चाहो देन आप जा सकते हो इधर बर्ज के साथ में, बट अभी के लिए तो मैं इन्हीं के साथ रहूँगा। Captain vice captain options definitely Robinson and McGoldrick सबसे अच्छे ऑप्शन बनते हैं इस मैच के लिए। बाकी ट्राई करना चाहो तो आप इधर से ग्रांट के साथ या फिर डियाग्ना के साथ भी एज अ वाइस कैप्टन जो है जा सकते हो। एंड आई थिंक ये दोनों टीम्स की तरफ से स्कोर हो सकता है। उसके लिए मैंने तीन डिफेंडर को पिक किया। आप चौथा अगर पिक करना चाहो तो ग्रांट की जगह पर या फिर लिवरमोर की जगह पर आप एक एक्स्ट्रा डिफेंडर के साथ में जा सकते हो। सो ये रहेगी अभी के लिए टीम। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ था तो, एंड बेल आइकन भी जो है प्रेस जरूर से कर लेना। कमेंट सेक्शन में मेरे को अपनी फीडबैक्स जो भी है, शेयर से सजेशन है वो भी जरूर से मेरे को बताना। एंड आई होप आप इस मैच का काफ़ी अच्छा विन करो। All the best for this match guys, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।